हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे work done in assembling the charge in the following configuration और अरेंजमेंट और potential energy of the following system of charge. दोनों में से कुछ भी हम लोग बोल सकते हैं। सो, कितना Workdone करना पड़ेगा अगर हम लोग charge को इस कॉन्फ़िगरेशन में अरेंज करें, ठीक है। These are the given configuration, जिसमें कि ये है आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल, यहाँ पर एक स्क्वायर है and this is the cube. Here each side is A, also each side A in the square, और Cube में भी जो है साइड, सभी साइड ए है, ठीक है। सो हमें Workdone निकालना है अगर चार्जेस को हम इस कॉन्फ़िगरेशन में अरेंज करेंगे, या फिर हम लोग बोल सकते हैं potential energy of the following system of charge. इस तरह का सिस्टम अगर दिया है जहां पर कि each charge Q is arranged at the vertices of equilateral triangle and the vertices of square and the vertices of cube, ठीक है। सो इस तरह का अगर अरेंजमेंट है और इसका potential energy of the system निकालने के लिए बोला जाता है या फिर Workdone बोला जाता है, इस तरह अरेंजमेंट करने में कितना Workdone करना पड़ेगा, सो दोनों एक ही बात है, ठीक है। सो हम लोग इसको देखते हैं कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। सो Potential energy का फॉर्मूला क्या होता है, U potential, P for potential, या सिंपल यू भी लिख सकते हैं, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R, ठीक है। मान लीजिए दो charge है अगर, let's say this is charge Q one, ठीक है, and this is charge Q two, okay, separated by some distance R, ठीक है। सो इस सिस्टम का Potential energy कितना होगा, U equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R, ठीक है। और अगर मान लीजिए कोई charge गिवन है क्यू वन, ठीक है, इससे एट ए डिस्टेंस आर अगर पोटेंशियल पूछा जाता है, लेट्स से इस पॉइंट पर अगर पोटेंशियल आपको निकालने बोला, से this point is P, so potential क्या होता है VP, it is one by four pi epsilon naught, ठीक है, Q one by R, simple, ठीक है। सो पोटेंशियल क्या होता है किसी भी पॉइंट पर, work done in bringing the unit positive charge, unit charge को अगर हम लोग इन्फिनिटी से इस पॉइंट पे लाएंगे, work done in bringing unit positive charge from infinity to this point, ठीक है। सो इस पॉइंट का पोटेंशियल होगा, ठीक है। और अगर Potential energy पूछता है सो वहां पर यूनिट charge नहीं रहेगा, उसमें कोई charge हम लोग क्यों लेंगे, work done in bringing a charge Q at a distance R from charge Q one from infinity to this point, ठीक है। So this is the potential energy, okay, clear है। सो अभी देखिए ये Potential energy का फॉर्मूला अगर आपको समझना है तो इसको हम लोग ऐसे समझ सकते हैं। मान लीजिए फर्स्ट charge Q1, इसको अगर प्लेस करना है इस पॉइंट पर, ठीक है, सो इस पॉइंट पर अगर फर्स्ट charge Q1 को प्लेस कीजिएगा सो आपको कोई WORKDONE करना पड़ेगा क्या? नहीं करना पड़ेगा। क्यों नहीं करना पड़ेगा? क्योंकि फिजिकल WORKDONE का फॉर्मूला होता है WORKDONE equal to force into displacement, simple. अगर मैग्नीट्यूड की बात करें so F into displacement, otherwise F dot S होता है, we all know force is a vector quantity and displacement is also a vector quantity, but work is a scalar quantity, ठीक है। सो एफ एस हम लोग इसको बोल सकते हैं। सो फोर्स होना चाहिए। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक में फोर्स कहाँ से आएगा? इलेक्ट्रोस्टैटिक में फोर्स जो है that is F equal to Q into E होता है, where Q is, Q is charge, charge and E is electric field, electric field, we all know this electric field, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से आएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से आएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड तभी होगा जब ऑलरेडी किसी रीजन में एक charge प्लेस होगा। मान लीजिए यहाँ पर एक charge ऑलरेडी प्लेस है, ठीक है। सो ये क्या करेगा? Electric lines of force emit करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स, ठीक है। So electric lines of force जब एमिट करेगा सो इस रीजन में क्या होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा, ठीक है। सो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण जब हम किसी भी charge को इस रीजन में लाएंगे तो हमें WORKDONE करना पड़ेगा, और WORKDONE के लिए फिर ये फॉर्मूला देखिए, फोर्स का फॉर्मूला क्यू इंटू ए हो गया, ठीक है। सो हमें इस रीजन में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो charge को इन्फिनिटी से इस रीजन में लाने के लिए हम लोग को वर्क करना पड़ेगा, या फिर एट इस इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स के रीजन में, इस फील्ड के रीजन में किसी भी charge को प्लेस करना है तो हमें वर्क करना पड़ेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। सो WORKDONE इस केस में होगा। लेकिन अगर कोई charge नहीं है, if there is no charge, so no charge इसका मतलब क्या है? यहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स नहीं है। No charge means no electric lines of force, so no electric field, so no electric field है मतलब force is zero, so force अगर जीरो होगा सो charge यहाँ प्लेस करने में कोई WORKDONE नहीं होगा, ठीक है। सो फर्स्ट charge को जब प्लेस कीजिएगा Q1 को, सो कोई WORKDONE नहीं करना पड़ेगा। लेकिन जैसे ही आप इस charge Q1 को प्लेस कर दीजिएगा सो इस रीजन में क्या होगा? Electric lines of force generate हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। सो इलेक्ट्रिक फील्ड होने के कारण जब charge आप क्यू, Q2 को इन्फिनिटी से इसके रीजन में लाइएगा at a distance R from this charge Q1, so आपको WORKDONE करना पड़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका ऑलरेडी फिर इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स यहाँ पर है, फील्ड है, सो आपको WORKDONE करना पड़ेगा। सो इस केस में जो WORKDONE होगा that is equal to the potential energy and this is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R. Clear है? सो आई होप ये तो आपको समझ में आ रहा होगा कि WORKDONE क्या चीज़ है, ठीक है, क्यों करना पड़ता है। अब देखिए, मान लेते हैं इस इक्विलेटरल ट्रायंगल में, इक्विलेटरल ट्रायंगल में जहां पर साइड ए है, ठीक है, Side is A. First charge को हमने प्लेस करना है मान लीजिए इस पॉइंट पर Q, ठीक है। कोई Workdone करना पड़ेगा? नहीं करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पहले कोई charge नहीं था, so no field, no electric lines of force, no field, so no force, so no Workdone, ठीक है। सो Q directly आप प्लेस कर दीजिएगा, इसके लिए Workdone क्या हो जाएगा? जीरो। मीन्स फर्स्ट charge जब प्लेस कीजिएगा तो Workdone क्या हो रहा है? जीरो। सो डब्ल्यू वन अगर बोलेंगे सो इट इज जीरो, ठीक है। Then second charge जब प्लेस कीजिएगा, लेट से this charge is Q, so already इसका यहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स है, फील्ड है, सो इसके लिए क्या होगा? फोर्स लगेगा, ठीक है। सो आपको Workdone करना पड़ेगा। सो जब इन्फिनिटी से आप इस charge Q को लाइएगा, इस पॉइंट पे प्लेस कीजिएगा, सो Workdone करना पड़ेगा। सो उस केस में जो Workdone होगा that is the potential energy now, so it is what, one by four pi epsilon naught, और charge ऑलरेडी पहले से Q था, so it is Q into Q by A, ठीक है। सो ये हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q square by A, clear है। अब थर्ड charge जब लाइएगा सो इसका भी फील्ड है, इसका भी फील्ड है, सो इसके लिए भी फोर्स होगा, इसके लिए भी फोर्स होगा, ठीक है, सॉरी इसके लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इसके लिए भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, सो दोनों का कंबाइन इफेक्ट होगा। सो दोनों के कंबाइन इफेक्ट के कारण हमको क्या करना पड़ेगा, जब थर्ड charge यहाँ पर प्लेस कीजिएगा सो नेट Workdone क्या हो जाएगा थर्ड charge प्लेस करने में, W three that is potential energy due to this and potential energy due to this, ठीक है, दोनों का कॉम्बिनेशन। सो क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught Q into Q that is Q square by A plus फिर इस charge का कॉम्बिनेशन लेंगे, so one by four pi epsilon naught again Q into Q by A, this separation, ठीक है। सो ये हो गया। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, this is one by four pi epsilon naught two Q square by A, okay. So net Workdone कैसे निकालेंगे, W net is equal to sum of all three, W one plus W two plus W three, ठीक है। सो फर्स्ट तो जीरो है, लेने की जरूरत नहीं है, देन इसको और इसको सम कर देना है। सो हम लोग क्या करेंगे, one by four pi epsilon naught already है, then this is Q square by A, two Q square by A, so कितना हो जाएगा, three Q square by A. So ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि ये सारा charge जो है इक्वल हो, all charge will be equal, वो अनइक्वल भी हो सकता है। सो अगर अनइक्वल होगा, जैसे मान लेते हैं अगर ये हो गया आपका क्यू वन, ठीक है, then Q two, then Q three. So इस केस में क्या हो जाएगा, W one that is again zero. मान लीजिए किसी एक charge को आपने प्लेस किया, लेट से इसको आपने पहले प्लेस किया, फर्स्ट प्लेस इसका किए, सो इसके लिए तो कोई Workdone नहीं करना पड़ेगा। फिर डब्ल्यू टू में आते हैं, मान लीजिए इसको आपने प्लेस किया, सो क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught then, then Q one Q two by this separation A, ठीक है। सिमिलरली डब्ल्यू थ्री क्या हो जाएगा, जब दोनों ऑल प्लेस हो गया, थर्ड को आप लाइएगा, सो इस दोनों के लिए कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा आपको, so one by four pi epsilon naught then Q one Q three by A plus one by four pi epsilon naught then Q two Q three by A. Then total work done निकालिएगा डब्ल्यू नेट। सो क्या करना है, इसको, इसको और इसको तीनों को ऐड कर देना है। So one by four pi epsilon naught, A common हो जाएगा, that is bracket में Q one Q two plus Q one Q three plus Q two Q three. So देखिए इसमें सारा कॉम्बिनेशन आ गया, सारा कॉम्बिनेशन इसमें आ गया, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं। अब आते हैं हम लोग स्क्वायर के केस में। सो स्क्वायर के केस में देखिए, स्क्वायर के केस को अगर समझ जाइएगा तो फिर हम लोग क्यूब का निकालना ईजी हो जाएगा, अदरवाइज क्यूब में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। सो देखिए फोर चार्ज है, अब मान लेते हैं फर्स्ट चार्ज हमने इसको प्लेस किया क्यू वन क्यू को इस पॉइंट पर, साइड is a, ठीक है, इसमें भी Q one Q two Q three Q four हो सकता है। सो क्यू को हमने प्लेस किया, कोई Workdone नहीं करना पड़ेगा बिकॉज पहले से कोई चार्ज यहाँ पर नहीं है। सो फर्स्ट Workdone तो यहाँ पर जीरो हो गया। सेकेंड Workdone जब निकालिएगा सेकेंड charge q के लिए, सो पहले से ये चार्ज है, सो इसका इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स होगा, फील्ड होगा, फील्ड होगा तो फोर्स लगेगा, सो Workdone आपको करना पड़ेगा, ठीक है। सो इसको जब प्लेस कीजिएगा सो क्या हो जाएगा, work done is potential energy for this combination, so that is one by four pi epsilon naught, then Q one Q two, so Q into Q, Q square by A हो गया। देन फिर थर्ड चार्ज जब लाइएगा, यहाँ पर मान लीजिए प्लेस आपने किया, सो कॉम्बिनेशन किसका लेना पड़ेगा, इसका और इसका। सो इसके लिए क्या चाहिए, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का डिस्टेंस चाहिए दोनों वर्टिसेस के बीच में, that is the diagonal. So diagonal क्या हो जाएगा, this is A, this is A, so it is root two A, Pythagoras theorem, root over A square plus A square, so root over two A square, so that is root two A, ठीक है। सो कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, first इसका कॉम्बिनेशन लेंगे, so it is Q square by A, then plus one by four pi epsilon naught, then Q into Q, so it is Q square divide by इस डिस्टेंस का स्क्वायर करेंगे, ओके, इस दोनों के बीच का सेपरेशन है, so it is two, sorry distance का स्क्वायर नहीं, सिर्फ डिस्टेंस लेंगे चूंकि ये पोटेंशियल है, ठीक है। सो देख लीजिएगा डिस्टेंस का स्क्वायर कहीं ना लिख दिए, ठीक है, okay. So it is one by four pi epsilon naught Q square by root two A, clear है। अब लाते हैं फोर्थ चार्ज को यहाँ पर, सो डब्ल्यू फोर क्या हो जाएगा, फोर्थ को जैसे प्लेस कीजिएगा, सो इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए, सबके लिए कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा। सो देखिए एक तो हो गया आपका one by four pi epsilon naught Q square by A, then this is also Q square by A, then इसके लिए जब लीजिएगा तो ये वाला डायगोनल आपको लेना पड़ेगा, this diagonal is also root two A, okay. So क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, then Q square by A, then plus इसके लिए भी Q square by A, one by four pi epsilon naught Q square by A plus one by four pi epsilon naught, then Q square by root two A, clear है। सो टोटल Workdone कितना हो जाएगा, डब्ल्यू एन। सो सभी का सम कर देना है, इसको, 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 इसको सभी को ऐड कर दीजिए। सो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा देख लीजिए, one by four pi epsilon naught divide by A common ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। सो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा देखिए, क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर, ठीक है, then Q square, then Q square, so it is four Q square ठीक है, प्लस फेस डायगोनल वाला देखते हैं, ये है, ये है, ठीक है। सो इसमें टू ए तो हमने कॉमन ले लिया, so Q square by root two, then यहाँ पर भी Q square by root two, so ये कितना होगा two Q square by root two, ठीक है, ये आएगा। अब इसको फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, या तो टू कॉमन ले लीजिए या फिर इससे रूट टू, यहाँ पर रूट टू आ जाएगा, ये हट जाएगा, ठीक है। सो जैसा करना है, but overall this is the Workdone. So अगर ये Workdone है, सो यही क्या हो जाएगा आपका potential energy of the system हो जाएगा यू नेट, ठीक है। सिमिलरली इस केस में भी potential energy of the system कितना हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा यू एन, ठीक है, ओके। अब आते हैं स्क्वायर के केस में, सॉरी क्यूब के केस में। तो क्यूब के केस को समझने के लिए आप इसको देखिए, अगर मान लीजिए क्यूब हम लोग यहाँ पर लेते हैं, छोटा सा क्यूब बनाते हैं, this is the cube, this one, ठीक है। सो इस क्यूब में देखिए कितना फेस है, टोटल सिक्स फेस है, ठीक है, one back side two three four five six, ठीक है, सिक्स फेस है। सो सिक्स फेस है, इसका मतलब इसमें हर एक फेस जो है वो एक स्क्वायर ही है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर ध्यान से आप देखिएगा, सो एक स्क्वायर में, एक स्क्वायर में जब charge प्लेस करते हैं, सो इसमें फोर, फोर देखिए क्यू स्क्वायर का कॉम्बिनेशन है और दो फेस डायगोनल का कॉम्बिनेशन है, डायगोनल का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ मैं two diagonal combination, two diagonal, diagonal combination, combination, ठीक है, and four, four vertices combination, vertices combination, ठीक है। कैसे, एक दो तीन चार और दो ये वाला डायगोनल हो गया, ठीक है। So two diagonal combination and four vertices combination, clear है। तो सिमिलरली अगर क्यूब के केस में हम लोग आएंगे तो इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग यूज कर सकते हैं क्यूब के केस में। तो आइए देखते हैं क्यूब के केस में हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। इस फोर वर्टिसेस कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोल सकते हैं, फोर साइड कॉम्बिनेशन भी बोल सकते हैं, फोर साइड, साइड कॉम्बिनेशन, ठीक है, फोर साइड कॉम्बिनेशन, ठीक है, क्योंकि ये साइड ही है। So one two three four, four side combination हो गया और टू डायगोनल कॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है। सो अभी आइए अब हम लोग क्यूब का करते हैं। अब क्यूब के केस में देखिए टोटल फेस कितना है इसमें, total face is equal to, अभी हमने बताया top bottom then front back and two sides, so six face हो गया, टोटल फेस इज सिक्स, ठीक है। So total, total face, face diagonal, total face diagonal कितना हो जाएगा, एक फेस में, एक फेस में टू डायगोनल है, वन टू, ठीक है। सो टोटल फेस डायगोनल कितना हो जाएगा, six into two, so that is twelve, क्लियर है? उसके बाद हम लोग आते हैं साइड पर। क्यूब में साइड कितना होगा? सो साइड देख लीजिए, one two three four, okay, then five six seven eight nine ten eleven twelve, ठीक है। सो टोटल साइड कितना हो गया, that is equal to twelve, ठीक है। उसके बाद बॉडी डायगोनल भी इसमें देखते हैं। सो बॉडी डायगोनल क्या होगा, देखिए ये क्यूब है, इस डायगोनल इस वर्टिस से लेके इसको मिलाइए वन, देन फिर इससे लेके इसको मिलाइए टू हो गया, देन इससे इसको मिलाइए थ्री हो गया, देन इससे इसको मिलाइए फोर हो गया। So total, total body diagonal, body diagonal ये कितना हो गया, डायगोनल, बॉडी डायगोनल फोर हो जा रहा है, ठीक है। सो अब देखिए कॉम्बिनेशन लेने के लिए अब हम लोग का ये बन गया face, total face six, total face diagonal हमको लेना है, टोटल साइड के लिए कॉम्बिनेशन लेना है, देन बॉडी डायगोनल के लिए लेना है। तो जब साइड के लिए आप लीजिएगा तो आपको साइड का के लिए ये कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, ठीक है, ये वाला। सो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, this is A A, so ये वाला कितना हो जा रहा है रूट टू ए, देख लीजिए यहाँ पर this is A A. So जब फेस डायगोनल का कॉम्बिनेशन लीजिएगा, this is the face diagonal, इसको क्या बोलते हैं, फेस डायगोनल, फेस डायगोनल, ठीक है। सो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, रूट टू ए, ठीक है। जब साइड का लीजिएगा सो डिस्टेंस क्या आएगा, ए ए ए ए ए, ये सारा ए है, ठीक है। जब साइड का लीजिएगा तो डिस्टेंस ए आ जाएगा, ठीक है, ओके। उसके बाद जब बॉडी डायगोनल का लेंगे तो किसी एक बॉडी डायगोनल को कैलकुलेट कर लेते हैं, क्योंकि डिस्टेंस का जरूरत पड़ेगा हम लोगों को, ठीक है। एक बॉडी डायगोनल को देखिए निकालता हूं अभी, देख लीजिए। सो बॉडी डायगोनल मान लीजिए हम लोग को कैलकुलेट करना है from this point to this point to this point, okay, ये वाला। सो ये कैसे कैलकुलेट होगा, ये कैलकुलेट करने के लिए हम लोग को सबसे पहले नीचे वाला चाहिए, दिस वन, ठीक है। सो ये ए है, ए है, सो ये नीचे क्या हो जाएगा, रूट टू ए हो जाएगा बेस, और ये परपेंडिकुलर जो है ए है, सो ये 90 डिग्री हो गया इस तरह से। सो एक ट्रायंगल इस तरह से हमारे पास बन जाएगा जिसमें इसका वैल्यू रूट टू ए है, नीचे वाला जो सरफेस देख रहे हैं इसका face diagonal root two A, then this side A, then ये हो गया body diagonal, this is the body diagonal, body diagonal, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बॉडी डायगोनल, ठीक है। सो इस बॉडी डायगोनल का लेंथ कैसे निकालेंगे, root over root two A का स्क्वायर, ठीक है, प्लस ए का स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम। सो ये कितना हो जाएगा, two A square plus A square, that is root three A, this is body diagonal. So ये हो गया रूट थ्री ए, अब डिस्टेंस निकल गया, ठीक है। सो ओके, सो अब total potential energy combination U one मान लेते हैं due to, due to side combination, side का कॉम्बिनेशन जो है, साइड कॉम्बिनेशन, ठीक है, तो साइड कॉम्बिनेशन साइड कितना है हमारे पास, बारह है, so twelve into one by four pi epsilon naught, और charge सभी क्यू है, सो साइड के लिए क्या हो जाएगा, मान लीजिए यहाँ क्यू है, यहाँ क्यू है, so Q into Q, Q square हो गया, then divide by side A, ये आपका साइड का हो गया total potential energy combination for the side. Then second आते हैं you to, है ना, due to face diagonal, face diagonal, diagonal, ठीक है, इसको हम लोग बोल देते हैं Potential Energy कॉम्बिनेशन, ठीक है, Potential Energy कॉम्बिनेशन, है ना, due to side, side combination, इसको बोल देते हैं due to face diagonal potential energy, ठीक है। क्या हो जाएगा, फेस डायगोनल अभी हम लोगों ने देखा कितना है, ट्वेल्व है, सो ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कीजिए into one by four pi epsilon naught. अब फेस में भी क्या है, यहाँ पर भी charge q है, यहाँ पर भी charge q है, सो क्यू स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड बाय डिस्टेंस कितना हो जाएगा, रूट टू ए, ठीक है, रूट टू ए, ठीक है। Then फिर आते हैं you three, इसको हम लोग लिखते हैं potential energy due to body diagonal, body diagonal, ठीक है, body diagonal potential energy combination, ठीक है, कुछ भी लिख लीजिए, समझना है मेन, ठीक है। सो क्या हो जाएगा, this is, अब इसमें कितना था बॉडी डायगोनल, फोर है, देख लीजिए फोर, सो फोर यहाँ लिख देंगे हम लोग, then into one by four pi epsilon naught हो जाएगा, दिस इज द कांस्टेंट, ठीक है। Then क्यू क्यू, ये भी क्यू है, ये भी क्यू है, यहाँ पर देख लीजिए यह क्यू हो गया तो ये वाला क्यू हो जाएगा, body diagonal combination this one, so Q square divide by distance, दोनों के बीच का डिस्टेंस, बॉडी डायगोनल का लेंथ कितना है, so it is root three A, ये हो गया, ठीक है, देख लीजिए एक बार, ठीक है। अब क्या करना है, हमने टोटल कॉम्बिनेशन निकाल लिया, अब क्या करना है, टोटल Potential Energy या टोटल Workdone निकालना है। So Workdone total W N, है ना, नेट Workdone, इसको बोल सकते हैं नेट Workdone, है ना। अगर मान लीजिए दिया है इस क्यूब में charge को असेंबल करने में कितना Workdone करना पड़ेगा, so this is the net Workdone, या फिर potential energy of the system पूछा, सो मान लेते हैं it is U N, so net, net या total potential, potential, potential energy of system और कॉम्बिनेशन, ठीक है। सो क्या हो जाएगा अभी देखिए, तीनों को लिख देना है, twelve into one by four pi epsilon naught Q square by A, then second लिख देना है twelve one by four pi epsilon naught, then Q square by root two A, then third लिख देना है one by four pi epsilon naught, ठीक है, फोर छूट गया यहाँ पर, फोर से मल्टीप्लाई कीजिए, फोर इंटू दिस, यहाँ फोर लिख दीजिए, ठीक है, then Q square by root three A, ये हो गया। अब इसको तीनों को ऐड करना है, कॉमन ले लेते हैं, सो इक्वल टू क्या हो जाएगा, twelve by four pi epsilon naught A, then Q square भी कॉमन ले लेते हैं, कॉमन हो जाएगा ट्वेल्व, देखिए सभी में ट्वेल्व ऐसे नहीं है बट ट्वेल्व ठीक है, कॉमन ले सकते हैं। Twelve q square divide by four pi epsilon naught A हमने कॉमन ले लिया। सो जैसे इसको कॉमन लेंगे यहाँ पे वन हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ भी twelve by four pi epsilon naught q square by A common लिया है, सो वन बाई रूट टू हो गया, ठीक है, प्लस अब इसमें से देखिए यहाँ फोर था, इसमें फोर है, लेकिन हमने लिया कितना ट्वेल्व, सो इसका मतलब थ्री से मल्टीप्लाई किए, थ्री से डिवाइड किए, सो नीचे में थ्री आ जाएगा, so one by three root three हो जाएगा। और कॉमन कितना हमने ले लिया, one by four pi epsilon naught बाहर आ गया, क्यू स्क्वायर बाहर आ गया, ए बाहर आ गया, ठीक है। सो दिस इज, है ना, this will be the answer, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व करके लिख सकते हैं, अदरवाइज दिस इज एनफ, ठीक है। So this is the net work done in assembling the charge, okay, at the vertices of a cube having side A, ठीक है, और the potential energy of the system, ठीक है। सो इसको अगर हम लोग स्क्वायर को समझ लेते हैं कि स्क्वायर में असेंबल करने में कितना हमें Workdone करना पड़ेगा, या स्क्वायर का जो है कितना है potential energy of the system, so इसको भी हम लोग इजीली कर सकते हैं, दैट इज़ द क्यूब, ठीक है। सो इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ओके।